हेलो एवरिबन कैसे हैं बच्चो आप सभी आसा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे तो बच्चो यूपे पुलिस 2024 का आपको पता होगा एक्जाम 17 तारिक से सुरू होने वाला है तो बहुत सारे बच्चो के मन में डाउट होता है कि सर किस प्रकार हमको पेपर मत्र देने वाला हूँ यदि आपने ये दस दिन ये चीज फोलो कर ली तो समझ लिजेगा आपके नंबर बहुत अच्छे आने वाले हैं यहाँ पे जीके रिजनिक मैट और हिंदी तीनों के बारे में बात करूंगा और अंतिम समय में कैसे तैयारी करें और आपको एक आपके साथ करने वाला हूँ तो बच्छो वीडियो आपके लिए बहुत इंफोमेटि होने वाली है अगर आप योगी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो एक बार वीडियो को जरूर देखेगा तो चलिए बच्छो शुरू करते हैं देखे बच्छो पहले बात कर लेते हैं मातर दस दिन मैं मातर दस दिन बता रहा हूँ आपको कि दस दिन में आपको किस तरीके से तैयारी करनी है बहुत सारे बच्छो को यही पता नहीं होता कि सर अंतिम समय में क्या पढ़े ही हमारे ऐसा लगता है बहुत सारे बच्छो को कि सर हमें पता ही नहीं चल रहा हमने क् syllabus complete किया है या नहीं है बहुत सारे बच्चों का syllabus ही complete नहीं होता है अगर आपको ऐसा लगता है कि हमारा syllabus में कुछ चीज छूट रही है तो बच्चों बहुत जल्दिगर के उसको complete करिएगा कि हमारा यह syllabus है जैसे मालिया अगर आपको लगता है कि हमें राज्यपाल जो है हमारा छुट गया है economics में या आपका economics में कुछ भी आपका जो अर्थसास में कुछ भी छुट गया है तो उसको पहले complete करिएगा या आप लग सकता है कि history में मेरा कोई topic है वो जो है मेरा complete नहीं हो पाया है और कुछ ऐसा लगता है हमें की reasoning में हमारा ये topic है जैसे आपको blood relation होता है जैसे blood relation हमारा complete नहीं है तो मैं ऐसा लगता है कि ये हमारा complete नहीं है तो उन सवालों को जाकर बिल्कुल अभी clear करिएगा कि हाँ ये ये syllabus हमारा था जिसमें हमें problem हा रही थी अब बहुत सारे बच्चे ये चीज़ समझ नहीं पाते हैं अगर आपने test मोखिक test दे हैं अब मोखिक test में उनके जो सवाल गल्थ होते हैं ये चीज़ आगे बताऊंगा मैं किस बच्चे ने किस तरीके से improve किया वो भी आपको बताऊंगा तो अगर मोखिक test हम देते हैं तो मोखिक test में जो हमारे सवाल गल्थ होते हैं तो बहुत सारे बच्चे ऐसा करते हैं कि उन्हें ignore कर देते हैं जो सवाल गल्थ होते हैं ये ही कारण है कि आपका result घटता चला जाता है बच्चो घटता चला जाता है और वो उसमें संसोदन नहीं कर पाते हैं सबसे बड़ी reason है अगर आप कोई मोखिक test दे रहे हैं और आपके आप पर blood relation का कोई सवाल गल्थ हो जाता है या dice का कोई सवाल गल्थ हो जाता है या दिसा सवाल मोख test में आपका गल्थ हो रहा है यह देखिए अगर अभी अभी आपको क्या गरना है मोख test नहीं देने यह देखना है कि जो पहले मोख test आपने दिये हैं उनमें किस तरह के सवाल में गल्थ कर रहा हूँ, जनर्न ओलिज में किस तरी के सवाल गल्द कर रहा हूँ, माले जनर्न ओलिज में आपका सवाल गल्द हो रहा है, राष्टपती से संबंदे सवाल गल्द हो रहा है, तो आपको राष्टपती आपका समास गल्थ हो रहा है या हिंदी में आपका रस गल्थ हो रहा है तो बच्चों वहाँ गल्थी है कहीं न कहीं अगर आपने उस गल्थी को पगल लिया तो आप सवाल गल्थ नहीं करेंगे अब बहुत सारे बच्चे मैंने पहली वीडियो बनाए दी उसमें भी मैंने आपको यही बताया था और last time पे यह बता रहे हूँ कि अगर आप देखिए हिंदी में क्या चीज़े गल्द कर रहे हैं आप बहुत सारे वरतनी गल्द करते हैं चलो वरतनी मान सकता हो मैं वरतनी गल्द हो गई आपके हो गई संधी आपकी गल्द हो गई बहुत बड़ा है चैप्टर वो संधी भी गल्थ हो जाती है लेकिन अगर आप समास वाच्चे और आपकी किरिया विस्सेशन ये चीज़ों गल्थ कर रहे हैं तो इसमें आपको टाइम वेस्ट करना स्टार्ट कर देते हैं बच्चो सबसे बड़ी गल्थी है ये बच्चो सिरफ आपको वो ही किलास अब देखनी है जहां आपको प्रोब्लम है बहुत सारे बच्चो का मनोबल डाउन हो जाता है मेरा थन वो किलास लेते हैं अपने सवाल लगाते हैं और पास नोट्स हैं वो चीज को रिवाइज करना है मातर दस दिन आपको ये चीज कर लेनी है बच्चा आपको रिवाइज करना है रिजल्ट तो आपको अलड़ी आही जाएगा कितने कोश्चन आटेम्ट करेंगे आप पता चली जाएगा लेकिन अगर अब के टेम्पे आप इस चीज को करेंगे तो आपका मनोबल डाउन हो जाएगा आप एक अच्छे तरीके से पेपर नहीं दे पाएंगे तो प्लीज बच्चो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ ऐसा कोई भी टेस्ट ना दे क्यूंकि टेस्ट मोकिक टेस्ट आपका जो आपकी मेरा थन है इसम तो उनको बहुत ज़्यदा प्रोब्लम हो जाती है उनका रिजल्ट घट जाता है तो प्लीज मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा मेरे प्यारे बच्चो कि आपको ऐसा नहीं करना है अब ही क्या करना है आपको रिवीजन करना है जो चीज आपने पहले पढ़ चुके है उनी चीजों को रिपीट करना है दस दिन के अंदर और यह देखना है कि हम उसमें से कुछ भी गल्त ना करें अब बहुत सारे बच्चों का यह सवाल था कि सर क्या मौक टेस्ट दें अब या नहीं दें बिल्कुल मैं तो बच्चो देखे आपका तो पता नहीं लेकिन मै आपको सजेस्ट करूँगा कि आप दस दिन आपको मौक टेस्ट नहीं लगाने हैं जो दस दिन के अंदर मौक टेस्ट लगा रहा है बच्चो वो गल्ती कर रहा है आपको मौक टेस्ट नहीं देने लेकिन आपको यह चेक करना है जो आपने मौक टेस्ट दिये हैं अब तक उनमें आपने कहां गल्ती की है, कैसे question आपने गल्त किये है, वो analysis करने का time है, बच्चो अग, अगर आप अब भी नया test, आप mock test देंगे, आप वहाँ भी सवाल गल्त करेंगे, बच्चा, ये समय है, last में पीछे आपने जितने mock test दिये है, उनमें कहां गल्ती की है आपने, उस गल्ती को सुधारने का समय है, जिस बच्चे ने ये कारिय कर लिया, मैं guarantee देता हूं, उसका selection होके रहेगा, आपको ये चीज हमेशा याद रखनी है, आपको paper time पे कुछ भी नया नहीं पढ़ना है, अगर आपको selection चाहिए, तो ये करना ही होगा, अपने mind को relax करिए, अपने mind में ये set कर लिजेगा, हाँ मैंने जो पढ़ा है, जो मैंने अब तक पढ़ लेया है, वो ही चीज मुझे करके आनी है, और मैं भगवान से प्रात्ना करता हूँ, जो मैंने पढ़ा है, जितनी मैंने महनत किये, मुझे उतनी भगवान दे दे, तो इस तरीके से येदि आप paper करने जाएंगे, तो guarantee आप विल्कुल select हो कहाएंगे, बात करते हैं, time 120 minute आपको मिलेंगे, 1500 question होंगे, अब बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, 1500 question पर अपना वो effort लगाते हैं, बच्चा अगर मेरी बात माल ले ना अपने, अगर मेरी बात माल ले, बच्चा आपको ये target करना है कि मुझे 120 सवाल, 120 सवाल करने हैं, डेड़ सो में से, लेकिन ये 120 सवाल बिल्कुल ठीक करने हैं, बच्चो बिल्कुल ठीक करने हैं, अपना समय इसे हाँ लगा दीजिगा, उन 120 सवाल पर, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, बहुत तेजी के साथ जाते हैं, अगर आपको कोई सवाल, ये सवाल है, वो नहीं आ रहा, तो उसमें time लगाने की जरूती नहीं है, बच्चा, जब हमें पता है कि हमने भारत के राष्टपती का पद की सनुछेद में हैं, हमने वो पढ़ा ही नहीं है, तो उसमें time waste क्यों कर दें हैं, अगर आप उसमें time waste करते हैं, तो बच्चा, ये गलती है, आप उस सवाल को छोड़ सकते हैं, अगर आपने ये पढ़ा है कि राज्येपाल मैंने पढ़ा है, राज्येपाल कौन है उत्तर परदेश का, तो आप उसे 100% लगा के आएंगे, आप time waste नहीं करेंगे, तो मैं इसी तरीके साब को बता रहा हूँ, कि जो चीज है उसको एक बार cover कर लिजेगा, जिससे कि आपका बहुत ही अच्छा score बनेगा बच्चों, अब बात कर लेते हैं, बच्चों के score के बारे में यहां देखिए, यह 100 सवाल यहां पर correct किये हैं, और incorrect इसके 15 सवाल हो चुके हैं, इसने under attempt करें हैं, यह नहीं पैते सवाल इसने attempting नहीं किये हैं, 86.95 इसकी accuracy रही है, इसके 192.5, 300 में से 112 में नंबर इसके हैं पर आए हैं, इस बच्चे के, rank की अगर मैं बात करूँ, तो 12,509 बच्चों ने यह simple आपको बताऊँगा कि किस बच्चे का कितना score आ रहा है, तो यह score इस बच्चे का यहां पर आ रहा है, इस बच्चे के बताता हूँ आपको, इस बच्चे ने पहला mock test अपना दिया था, और यह OBC में आता है, बच्चों यहां पर देख लिए जिगा, rank इसकी है, 17,800 बच् भी rank है, इसके score जो है, 198 ही आया है, 300 में से, और इसकी अगर मैं बात accuracy करता हूँ, 75% accuracy है, इसने question attempt किये थे 144, 500 में से 144 ही question इसने attempt किये और इसका score इतना आया, फिश ने second mock test दिया, second mock test में इसकी rank 104 में आई, 11,338 बच्चों ने paper दिया था, 226 का score इसनी किया था, अब बहुत स सारे बच्चे कहेंगे, sir paper slow आ गया होगा, paper थोड़ा normal आ गया होगा, बिल्कुल मान सकते हैं बच्चों, इसलिए मैंने इस बच्चे की 5 अलग-अलग set इसके देखे हैं, तो यहाँ पे इसकी accuracy की बात करता हूँ, तो 81.09% और इसने 148 question यहाँ पे attempt किये हैं, यानि पहले से चार question ज्यादा इसने attempt किये, और score देख लेजेगा, 226 इसका आया है, और दिखाता हूँ आपको इसका, यहाँ पे 23,301 बच्चे ने हाँ पे paper दिया, 1080C rank आई, इसकी 228 इसके number आए, यहाँ पे इसने 149 question attempt किये, 81.21 इसकी जो है, आपकी accuracy बच्चा यहाँ पे थी, तो या नहीं हर बार यह बच्चा increase कर रहा है अपने आपको, क्यों कर रहा है बच्चो यह increase, क्योंकि यह जानता है कि मैंने पिछले test में क्या गलती की है, इसने उस पे सुधार किया है, और अगला test दिया है, तो इसलिए इसका improve हुआ है, तो मैं आपसे यह suggest करता हूँ, जाके दे पार ही मिलेगा, next देखते हैं इसका बच्चो, यहाँ पे इसके 425 वी rank आई है, 13,199 बच्चो ने paper दिया था, यहाँ पे इसने 238 नमबर, यानि पहले से 10 नमबर जादा लेकर आया है, और 83% accuracy है, 119 question इसने बच्चा attempt किये हैं, देख सकते हैं, आप correct 121, correct 125, यह चीज आप यहाँ पे देख लीजेगा, कितना अच्छा score इस बच्चे ने किया है, और अब last का भी इसका दिखाने वालों में आपको जो final इसने दिया है, इसके बाद यह कोई भी मोक टेस्ट नहीं देगा, rank 272 है, इसकी 15,490 ने paper दिया था, यह test book का आपको दिखा रहों में, उसके पाद score देखें, इसका 247.5 इसका score आया है, जिसमें इसने 60% accuracy किया है, पूरे 1500 के 1500 question attempt किये दे, जिसमें 139 question इसके सही है, 21 question इसके जो है, गलत हुए है, तो आप देख सकते हैं, किस तरीके से average जो इसका score है, वो बढ़ रहा है, इसका क्या कारण है, यही कारण है, बच्चा क्योंकि यह जिस test को देता है, उसको अच्छे से analysis करता है, कि मैं इसमें क्या गलती कर गया था, किस चीज में मैं कमजोर हूँ, वो चीज जिसने अपनी मजबूत की है, इसलिए इस result बढ़ रहा है, अगर आपका result घट रहा है, तो उसका कारण यही है, इस बच्चे को किया था, अंकित भाटी जी है, उनके इस पे accuracy, accuracy देखें, यहाँ पे इनका 100% इनकी accuracy है, अने टेंट एक इसमें दिखाया जा रहा है, और यहाँ पे देख सकते हैं, आप इनोंने क्या यह किया है, यहाँ पे इनके 38 कोश्चन आये हैं, 40 में से 38 कोश्चन आये हैं, यानि कि इनोंने सिर्फ एक ही पोर्षन यहाँ पे दिया था, एक पोर्षन में इनके इतने नंबर जो है, यहाँ पे आ रहे हैं, तो अलग-अलग पोर्षन का भी आप दे सकते हैं, जो चीज आपकी कमजोर है, तो उसको एक बार देखीगा, कि कितने अच्छे तरीके से आप उसको कमप्लेट कर पाएंगे बच्चो, एक और देखाता हूँ मैं आपको, यहाँ पे इसी बच्चे का है यह, इसने जब करेक्ट पूरा अपना किया, तो 80% के हिसाब से इन्याने रैंक इसकी 449 वी रैंक आई थी, 228 बच्चो ने आपे पेपर दिया था, लगभग 175.5 इसके जो है आपे नंबर आए, इसने चांड में कोश्चन जो है, इसने करेक्ट किये थी, तो बच्चा अगर आप भी इस चीज को फोलो करेंगे, आप भी यह मानेगे कि हमसे गलती हो रही है कही न कहीं, या हम उसको सुधार रहेंगे, या सुधार करने कोशिस करेंगे, तो जर दस दिन बचो, और माइंड फिरी रखिये अपना, आसा करता हूँ, आपका नंबर जरूर आएगा, और ये भी मैं आसा करता हूँ आप से कि आप जरूर इस चीज को फोलो करेंगे, अगर आपको वीडियो पसंद आएगे, तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सबस स्काइब जरू कर लीजेगा, मिलते हैं गाइज, नेक्स वीडियो में तब तक के लिए, गुड़ बाई